हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं class-7 की विज्ञान की बुक से चैप्टर नंबर वन padapon mein poshan, और आज हम लोग पार्ट टू पढ़ेंगे। पिछले क्लास में हमने पार्ट वन पढ़ लिया था, जिसमें हमने पोषक क्या होता है ये जाना था। इसके साथ साथ पोषण, स्वपोषण क्या होता है, स्वपोषी विषमपोषी किसे कहते हैं, प्रकाश संश्लेषण क्या होता है, पौधे अपना भोजन किस प्रकार बनाते हैं, राइट, ये सारा कुछ हमने पिछले क्लास में डिस्कस किया था। तो चलिए, हमने कोशिका किसे कहते हैं, कोशिका के बारे में भी कुछ जानकारी ली थी। तो चलिए अब चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं और कोशिश करूँगी कि आज हम लोग इस चैप्टर को कंप्लीट कर लें, राइट। तो हम लोग पढ़ेंगे एक्टिविटी वन पॉइंट वन से, ओके। तो कभी-कभी कोई पौधे क्या होते हैं कि वो हरे नहीं होते हैं, लेकिन वो फिर भी खाना बनाते हैं, भोजन बनाते हैं, तो ये कैसे पता चलेगा, राइट। तो इसके लिए हम एक्टिविटी वन पॉइंट वन करेंगे, तो ध्यान से देखिएगा। एक्टिविटी वन पॉइंट वन में है कि एक ही तरह के दो पौधे लेने हैं और उनके गमले लीजिए और एक को अंधकार में रख दीजिए या फिर आप उन्हें काले बॉक्स में भी रख सकते हैं। उन्हें बहत्तर घंटों के लिए रखिए, सेवेंटी टू आवर्स के लिए रखिए और दूसरे जो पौधा है उसको सूरज की रोशनी में आपको रखना है। दोनों पौधों की पत्तियों में आयोडीन यूज़ करके उनका परीक्षण कीजिए और जैसे कि आपने क्लास सिक्स में किया था, और फिर जो भी आप ऑब्ज़र्व करते हैं आप उन्हें नोट डाउन कीजिए। अब उस गमले को जिसे आपने अंधेरे में रखा था तीन चार दिनों के लिए फिर से सूरज की रोशनी में रख दीजिए और फिर इसकी पत्ती पर आयोडीन यूज़ करके उसका परीक्षण कीजिए और जो भी आप ऑब्ज़र्व करते हैं उन्हें अपनी नोटबुक में लिखिए। तो हरी पत्तियों के अलावा दूसरे जो रंग होते हैं जैसे कि ग्रीन हो, जैसे कि रेड हो गए या फिर ऑरेंज हो गए या फिर ब्लू हो गए, तो उन पत्तियों में भी क्लोरोफिल होता है, ठीक है। लेकिन जो पत्तियाँ होती हैं उसमें जो उपस्थित लाल, भूरे या दूसरे कलर की जो दूसरे जो कलर होते हैं वो क्लोरोफिल के हरे रंग का प्रच्छादन कर देते हैं, मतलब वो क्लोरोफिल को छुपा देते हैं, यानी कि ढक लेते हैं। इन पत्तियों में भी प्रकाश संश्लेषण होता है। ऐसी पत्तियां जो हरा, ब्लू इस तरह से होती हैं उनमें भी क्लोरोफिल होता है, लेकिन वो ज़्यादा क्वांटिटी में होने की वजह से वो क्या करती हैं कि क्लोरोफिल को ढक लेती हैं, राइट। और इस तरह के पौधे में, इस तरह के पत्तियों में भी प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है, पौधे अपना भोजन तैयार करते हैं, राइट। अब यहाँ क्या लिखा है कि आपने कभी-कभी गीली दीवारों पर या फिर तालाब में देखा होगा या फिर ठहरे हुए कोई पॉन्ड्स हैं, यानी कि जो तालाब होते हैं, जलाशय होते हैं, उनमें कुछ आ, हरे रंग के आ, कुछ पादप जैसे नज़र आ रहे होंगे, जिसे अवपंखी कहा जाता है, जिसे हम काई भी काई जैसे पौधे होते हैं उन्हें हम देख सकते हैं। तो ये क्या होते हैं कि जैसे जैसे जो एनिमल्स होते हैं, पानी के जो एनिमल्स होते हैं उनमें जीवों की जो वृद्धि होती है उनकी वजह से वो बनते हैं। और ये जो हरे रंग की अवपंखी होती है यानी कि काई जैसे जो पादप होते हैं जो कि पानी में हमें नज़र आते हैं उन्हें शैवाल कहा जाता है, राइट। तो क्या आपने कभी सोचा है कि इनका रंग हरा क्यों होता है? ठीक है, जो तालाब में पाए जाने वाले जो काई के तरह जो पौधे होते हैं बहुत ही छोटे-छोटे बारीक से होते हैं, तो क्या आपने कभी सोचा है कि इनका रंग हरा क्यों होता है? इनका रंग हरा इसलिए होता है क्योंकि इनमें भी क्या पाया जाता है, क्लोरोफिल पाया जाता है, और जिसकी वजह से ये जो आ, काई जैसे पौधे हैं वो हरे दिखाई देते हैं, जिन्हें शैवाल कहा जाता है। और शैवाल भी प्रकाश संश्लेषण द्वारा अपना भोजन खुद बनाते हैं। ओके ओके पिछले क्लास में हमने क्या पढ़ा था कि जो पौधे होते हैं जो पौधे होते हैं उनमें जो कार्बोहाइड्रेट बनती है तो किस तरह से बनती है, लेकिन पौधे में कार्बोहाइड्रेट के अलावा भी दूसरे खाद्य बनते हैं, ठीक है, दूसरे खाद्यों का संश्लेषण होता है। तो जो ये कार्बोहाइड्रेट होता है वो किससे बनता है? तो कार्बोहाइड्रेट कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से बनते हैं, और इन्हीं का उपयोग करके, यानी कार्बोहाइड्रेट का उपयोग, कार्बोहाइड्रेट जो बनता है कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के द्वारा बनते हैं, और इन्हीं का यूज़ करके खाद्य के अन्य घटक भी बनते हैं। लेकिन जो प्रोटीन बनती है वो नाइट्रोजनी पदार्थ है, यानी कि प्रोटीन बनने के लिए नाइट्रोजन की ज़रूरत होती है, जिनमें कार्बन की ज़रूरत होती है, ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है एवं हाइड्रोजन के अलावा नाइट्रोजन भी होती है। जो पौधे होते हैं उनको नाइट्रोजन कहाँ से मिलती है, ये भी एक क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन आपके सामने आ सकती है कि पादपों को नाइट्रोजन कहाँ से प्राप्त होती है, तो इसका आंसर चलिए जान लेते हैं। तो आपको याद होगा कि जो हवा में नाइट्रोजन जो है वो गैस की अवस्था में बहुत ज़्यादा प्रचुर मात्रा में पाई जाती है हमारे एनवायरनमेंट में, राइट। लेकिन जो पौधे होते हैं इसको एब्जॉर्ब नहीं कर पाते हैं। तो किस तरह से एब्जॉर्ब करते हैं? तो जो मिट्टी में कुछ विशेष प्रकार के जीवाणु होते हैं जो गैसीय नाइट्रोजन को, यानी जो गैस के रूप में जो नाइट्रोजन है उनको उपयोगी यौगिकों में परिवर्तित कर, यानी यूज़फुल कंपाउंड में वो चेंज कर देती है, राइट। और मृदा में वो मिला देते हैं, यानी मिट्टी में वो मिला देते हैं। कौन? जीवाणु। तो यानी फिर से मैं कह रही हूँ कि जीवाणु जो होते हैं वो गैसीय नाइट्रोजन जो होते हैं, नाइट्रोजन जो गैस के रूप में होते हैं, उनको यूज़फुल कंपाउंड में वो चेंज करके मिट्टी में वो मिला देते हैं। ये विलेय पदार्थ पादपों द्वारा जल के साथ अवशोषित कर लेते हैं, कर लिए जाते हैं। तो जैसे ही नाइट्रोजन मिट्टी में मिक्स होती है तो इस पदार्थ को जो पौधे होते हैं उनकी जो जड़ होती है उनके द्वारा अवशोषित कर ली जाती है, यानी कि जब वो एब्जॉर्ब करते हैं ज, पानी को, तो पानी के साथ साथ ये क्या होते हैं, नाइट्रोजन उसी के साथ एब्जॉर्ब कर लिए जाते हैं। तो आपने देखा है कि किसान अपने खेतों में उर्वरक ही तथा खाद डालते हैं, फर्टिलाइज़र यूज़ करते हैं, राइट, जिनमें नाइट्रोजनी पदार्थों की प्रचुरता होती है। और वो जो किसान जो आ, खाद यूज़ करते हैं उसमें नाइट्रोजनी पदार्थ भरी पूरी मात्रा में होती है। इस तरह से जो अन्य संघटकों के साथ जो पौधे हैं तो पौधों की नाइट्रोजन की जो मांग की आपूर्ति हो जाती है, यानी कि जैसे ही पौधों में नाइट्रोजन की कमी होती है तो किसान ऐसे फर्टिलाइज़र के यूज़ करते हैं, ऐसे खाद का यूज़ करते हैं जिसमें नाइट्रोजनी पदार्थ होते हैं, जिससे कि पौधों में जो नाइट्रोजन की कमी है उसकी पूर्ति हो जाती है। इसके बाद जो पौधे होते हैं, पौधों के पौधे खाद्य के अन्य संघटकों जैसे कि प्रोटीन एवं वसा का संश्लेषण करते हैं, उन्हें बनाते हैं, राइट। तो चलिए अब पढ़ते हैं padapon mein poshan की अन्य विधियाँ। जो पौधे होते हैं उन्हें पोषण की दूसरी विधियाँ क्या है। एक तो पौधे अपना भोजन तैयार करते हैं खुद से, ठीक है, तो क्या इसके अलावा पोषण की कुछ अन्य विधियाँ हैं? तो चलिए इसके बारे में भी जान लेते हैं। तो कुछ ऐसे पौधे भी होते हैं जिनमें क्लोरोफिल तो नहीं होता है, तो वो अपना भोजन कैसे बनाएंगे? तो वो अपना भोजन तो बना ही नहीं सकते, तो फिर वो जीवित कैसे रहते हैं तथा वो अपना जो पोषक है वो किस तरह से प्राप्त करते हैं। तो इंसान और दूसरे प्राणियों की तरह ही ऐसे पादप जिनमें क्लोरोफिल नहीं होता है, जो अपना भोजन खुद से नहीं बना सकते हैं, वो अपने पोषण के लिए दूसरे पौधों द्वारा निर्मित खाद्य पर निर्भर होते हैं। यानी जो दूसरे पौधे होते हैं जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, इस तरह के पौधे जो अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते वैसे पौधों पर डिपेंड रहते हैं। और वे किस प्रणाली का यूज़ करते हैं? तो वे विषमपोषी प्रणाली का उपयोग करते हैं। तो चित्र 1.5 को ध्यान से देखें, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक चित्र 1.5, यहाँ पर एक पेड़ है और पेड़ पर ये येलो कलर की आप देख सकते हैं कि एक बेल है, राइट, ओके। तो ये जो पीले रंग की संरचना दिखाई दे रही है वो एक बेल है जिसे अमर बेल कहा जाता है, यानी ये पौधा जो है वो अमर बेल का है। इसमें क्लोरोफिल तो नहीं होता है, ये अपना भोजन उस पादप से प्राप्त करते हैं, यानी उस पौधे से प्राप्त करते हैं जिस पर ये आरोहित होते हैं, है ना। तो ये जो अमरबेल का पौधा है ये किस पर है? एक पेड़ पर है। तो इसी पेड़ से वो अपना पोषण लेते हैं, ओके।
जिस पर ये आरोहित होते हैं, यानी जैसे कि एग्जाम्पल हमने ये लिया यहाँ पर अमरबेल का पौधा, तो जिस पौधे पर ये है वो पौधा परपोषी कहलाता है, क्योंकि अमरबेल जैसे पादप यानी पौधे परपोषी को अमूल्य व पोषकों से वंचित करते हैं, अतः इन्हें परजीवी कहते हैं। तो अमरबेल का पौधा क्या हो गया? परजीवी, और जिस पर ये डिपेंड है वो पौधा क्या कहलाया? परपोषी। ठीक है, ओके। क्या हम एवं अन्य जंतु भी एक प्रकार के पर परजीवी हैं? तो यहाँ पर एक क्वेश्चन आता है कि क्या हम और और दूसरे जो जंतु हैं क्या वो भी परजीवी हैं? तो बिल्कुल हम और दूसरे जो जानवर हैं, दूसरे जो जंतु हैं वो परजीवी हैं, क्योंकि हम लोग अपना भोजन तो स्वयं नहीं बना सकते हैं, राइट। हम लोग तो किसी पादप पर डिपेंड होते हैं, किसी जंतुओं पर डिपेंड होते हैं, तो हम लोग भी क्या हैं, एक परजीवी हैं। ओके, आगे लिखा है कि क्या आपने ऐसे पौधों को देखा है या फिर उनके बारे में सुना है जो जंतुओं का भक्षण करते हैं? पहले तो हमने ये सीखा कि जो पौधे होते हैं वो अपना भोजन स्वयं तैयार करते हैं। दूसरा, हमने ऐसे पौधों के बारे में जाना जो कि खुद अपना भोजन तो तैयार नहीं करते हैं, लेकिन दूसरे ऐसे पौधे जो खुद अपना भोजन तैयार करते हैं उन पर डिपेंड होते हैं। तो यहाँ पर एक और तीसरी तरह का पौधा होता है जो जंतुओं का भक्षण करते हैं, जो जंतुओं को खाते हैं। ठीक है, तो कुछ ऐसे पौधे भी हैं जो कीटों को पकड़ते हैं, कीड़े मकोड़ों को खाते हैं और उन्हें पचा जाते हैं। ठीक है, तो ऐसे पौधे हरे या अन्य किसी रंग के भी हो सकते हैं। यहाँ पर चित्र 1.6 में पादप को देखिए, यहाँ पर इस पौधे का नाम है घटपर्णी, जिसको कहते हैं पीचर प्लांट इंग्लिश में, और यहाँ पर लिखा है पीचर पादप यानी कि पीचर का पौधा, पीचर पौधा। इसमें घड़े एवं ढक्कन जैसी संरचना होती है, ये घड़े जैसी संरचना होती है इसमें, और साथ ही साथ ये ढक्कन जैसी संरचना होती है। ठीक है, तो जैसे ही और इस इस ये जो घड़े के तरह जो संरचना है इसमें छोटे-छोटे रोम पाए जाते हैं। ठीक है, तो जैसे ही कोई कीड़ा इनके अंदर इन करता है, इनके अंदर जाता है, तो ये जो ढक्कन होता है वो बंद हो जाता है। ठीक है, और इसके बाद ये जो पौधा है उस कीड़े को पचा जाता है। ओके ओके, और इस घड़े के अंदर जो रोम पाई जाती है वो इस तरह से नीचे की ओर रहती है। ठीक है, ओके, चलिए आगे देखते हैं आगे क्या लिखा है। घड़े के अंदर जो उपस्थित पाचक रस होती है, एक तरह की लिक्विड होती है, वो उसके द्वारा कीटों का पाचन हो जाता है। कीटों का भक्षण करने वाले ऐसे पौधों को कीट भक्षी पादप कहलाते हैं। अगर क्वेश्चन में आपके पूछा जाए कि कीट भक्षी पादप किसे कहते हैं तो आप लिखिएगा कि कीटों का भक्षण करने वाले पादप को यानी पौधों को कीट भक्षी पादप कहा जाता है, कीट भक्षी पादप कहलाते हैं, राइट। तो वीनस फ्लाई ट्रैप तथा सनड्यू कीट भक्षी पादपों यानी पौधों के दो अन्य उदाहरण हैं। और यहाँ पर एक और क्वेश्चन अगर पूछा जाए कि कीट भक्षी पादप के दो उदाहरण दीजिए, तो पहला आप लिखिएगा वीनस फ्लाई ट्रैप, दूसरा लिखिएगा सनड्यू, ठीक है, और एक पीचर प्लांट भी लिख सकते हैं। ओके, चलिए अब पढ़ते हैं मृतजीवी के बारे में। तो यहाँ लिखा है कि आपने बाज़ार में छत्रक यानी मशरूम बिकते तो देखे होंगे, ऑब्वियसली हम सभी ने मशरूम बिकते हुए देखा है। तो चित्र 1.7 में चलिए देखते हैं। चित्र 1.7 में यहाँ देखिए कि छत्रक के पैकेट यानी मशरूम के पैकेट है और सड़ी गली वस्तु पर उगा छत्रक, यहाँ पर जो सड़ी गली वस्तु है इस पर ये मशरूम उगा हुआ है, ठीक है, ओके। तो वर्षा के दिनों में यानी जब रेनी सीज़न होती है तो वृक्षों की सड़ी गली टूटी टहनियाँ बहुत सारी होती हैं, या फिर तनों या फिर छाल पर छाते के जैसे दिखने वाली जो संरचना होती है उसके गुच्छे भी आपने तो ज़रूर देखे होंगे, तो उसे ही कहते हैं मशरूम, ठीक है। तो आइए देखें कि ये अपना जीवन यापन हेतु इन्हें किस प्रकार के पोषकों की आवश्यकता होती है। तो ये जो मशरूम होते हैं इनको भी भोजन की ज़रूरत होती है, तो ये अपने पोषक की ज़रूरत कैसे पूर्ण करते हैं, कैसे इनको पोषक मिलती है, पोषण मिलती है। तो ये जो मशरूम होते हैं इन्हें पोषक की आवश्यकता होती है, तो ये पोषक कहाँ से वो प्राप्त करते हैं, तो चलिए देखते हैं। इसके लिए सबसे पहले एक्टिविटी करेंगे क्रियाकलाप 1.2। इस एक्टिविटी के लिए आपको ब्रेड लेना है यानी डबल रोटी, उसका एक टुकड़ा लेना है और इसे पानी में आपको भिगो देना है और उस टुकड़े को किसी नम एवं उष्ण जगह पर आपको 2-3 दिन के लिए रख देना है और उस समय तक रखा रहने देना है जब तक कि उस पर रोएँ जैसी संरचना ना दिखाई देने लगे। तो चित्र 1.8 में आप देख सकते हैं ये रोएँ जैसी संरचना यहाँ दिखाई दे रही है, ठीक है, ओके। तो ये जो धब्बे होते हैं किस रंग के हैं, जब आप ऑब्जर्व करेंगे तो देखेंगे कि ये धब्बे किस तरह के हैं, ब्राउनिश टाइप के होते हैं, ठीक है। तो किसी आवर्धक लेंस या फिर सूक्ष्मदर्शी की सहायता से आप इनका अवलोकन कीजिए, इन्हें ऑब्जर्व कीजिए और जो भी आप ऑब्जर्व करते हैं उन्हें अपने नोटबुक में लिखिए। तो बहुत संभव है कि ये जो धब्बा है वो आपको रुई के धागे के समान संरचनाएं आपको दिखाई पड़ेंगी। तो इसे ही ये जो जीव है, ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये एक जीव है, इसे कवक या फंजाई कहा जाता है।
इनकी पोषण प्रणाली अथवा पोषण विधि विभिन्न प्रकार की होती है। अब ये अपना पोषण कहाँ से लेते हैं? इनकी जो पोषण प्रणाली है वो अलग तरह की होती है। ये मृत और विघटनकारी यानी सड़े गली जो चीज़ें होती हैं, वस्तु होती हैं, जैव पदार्थ होती हैं, उनकी सतह पर कुछ अपना पाचक रस का स्राव करते हैं, यानी कुछ लिक्विड ये स्राव करते हैं तथा उसे साधारण व विलेय के रूप में वो चेंज कर देते हैं और उसके बाद वे इस विलयन का भोजन के रूप में वो एब्जॉर्ब करते हैं। इस तरह की पोषण प्रणाली जिसमें जीव किसी मृत एवं विघटित जैविक पदार्थों यानी सड़ी गली चीज़ों से पोषक तत्व प्राप्त करते हैं, उन्हें मृतजीवी पोषण कहलाती है। मृतजीवी पोषण प्रणाली का उपयोग करने वाले जीव मृतजीवी कहलाते हैं। तो जो कवक होते हैं, जिसे फंजाई भी कहा जाता है, ये अचार, चमड़े, कपड़े एवं दूसरे पदार्थों पर उगते हैं और ये उन जगहों पर भी उगते हैं जो नम एवं उष्ण हो। तो जो कवकों की वृद्धि होती है वो वर्षा ऋतु में ज़्यादा होती है। इसी कारण वर्षा ऋतु के दौरान बहुत सारी जो चीज़ें होती हैं वो कवकों की वृद्धि की वजह से नष्ट हो जाती हैं, अनुपयोगी हो जाती हैं। ठीक है, ओके। अब आप सोच रहे होंगे कि किस तरह से ये कवक ग्रो करते हैं। तो जो कवक के बीजाणु होते हैं वो वायु में ही प्रेजेंट होते हैं। जब वे ऐसे किसी भी चीज़ के ऊपर बैठते हैं या उत्पाद के ऊपर बैठते हैं जो कि नम होती है या उष्ण होती है, तो वो क्या होता है कि अंकुरित होने लगते हैं और नए कवक को वो जन्म देते हैं। ठीक है, ओके। आगे देखते हैं क्या लिखा है। कुछ जीव एक दूसरे के साथ रहते हैं तथा अपना आवास एवं पोषक तत्व एक दूसरे के साथ बांटते हैं। तो कुछ ऐसे जीव होते हैं जो एक दूसरे के साथ रहते हैं, अपना जहाँ वो रहते हैं वो शेयर करते हैं, अपने आवास को, अपने पोषक तत्व को शेयर करते हैं। तो ऐसे जीवों को सहजीवी संबंध कहते हैं। उदाहरण के लिए कुछ कवक वृक्षों की जड़ों में रहते हैं। वृक्ष जो है वो कवक को पोषण प्रदान करते हैं और ये जो कवक है बदले में उन्हें जल एवं पोषकों के अवशोषण में वो सहायता प्रदान करते हैं। वृक्ष के लिए इस संबंध का विशेष महत्व है। अब लाइकेन कहे जाने वाले कुछ जीवों में दो भागीदार होते हैं। इनमें से एक शैवाल होता है तथा दूसरा कवक होता है। तो लाइकेन कहे जाने वाले जो जीव होते हैं उनमें दो पार्टनर होते हैं। एक पार्टनर एक शैवाल होता है, दूसरा दूसरा पार्टनर कवक होता है। शैवाल में क्लोरोफिल मौजूद होता है जबकि कवक में क्लोरोफिल नहीं होता। तो कवक शैवाल को रहने का स्थान यानी आवास देता है, जल एवं पोषक तत्व उपलब्ध कराता है और बदले में शैवाल प्रकाश संश्लेषण द्वारा संश्लेषित खाद्य कवक को देता है। क्योंकि शैवाल में क्लोरोफिल होता है, वो अपना भोजन स्वयं बनाता है, तो इसलिए वो क्या करता है कि प्रकाश संश्लेषण के द्वारा जो खाद्य वो बनाता है, भोजन जो होता है वो कवक को देता है। ठीक है, ओके।
चलिए अब पढ़ेंगे कि जो मिट्टी होती है उसमें पोषकों की पुनः पूर्ति किस प्रकार होती है। ये भी एक क्वेश्चन है, ठीक है। तो हम जानते हैं कि जो आ, मिट्टी होती है और उसमें अगर पौधे हैं तो पौधे मिट्टी से पोषक तत्व वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो मिट्टी में तो पोषक तत्वों की कमी आ जाती है, तो वो उनकी भरपाई कैसे होती है? तो यहाँ लिखा है कि आपने किसानों को अपने खेतों अथवा माली को बगीचे के लॉन और गमलों में खाद डालते देखा होगा, उर्वरक डालते देखा होगा। क्या आप जानते हैं कि इन्हें मिट्टी में क्यों मिलाते हैं? आप पढ़ चुके हैं कि पादप जो पौधे होते हैं मिट्टी से खनिज पोषक तत्व को एब्जॉर्ब करते हैं और मिट्टी में इनकी मात्रा लगातार कम होती जाती है। तो जो फर्टिलाइज़र होते हैं, उर्वरक एवं खाद होते हैं, उसमें नाइट्रोजन होती है, पोटेशियम होती है, फास्फोरस जैसे बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं। तो जो उर्वरक होते हैं, फर्टिलाइज़र होते हैं, खाद होते हैं, उनमें नाइट्रोजन, पोटेशियम, फास्फोरस जैसे पोषक तत्व होते हैं। पौधों द्वारा लगातार उपयोग किए जाने के कारण मृदा में यानी मिट्टी में उनकी मात्रा धीरे धीरे कम होती जाती है। इसलिए मिट्टी को इन पोषक तत्वों से समृद्ध करने के लिए, मिट्टी में दोबारा इन पोषक तत्वों के लिए भूमि में उर्वरक तथा खाद मिलाने की ज़रूरत होती है। अगर हमें पौधों के पोषण की ज़रूरत के बारे में ज्ञान हो तो हम ना केवल पौधों को उगा सकते हैं बल्कि उन्हें हेल्दी भी रख सकते हैं। पौधों को प्रोटीन बनाने के लिए सामान्यतः नाइट्रोजन की ज़्यादा ज़रूरत होती है। फसल कटाई के बाद जब मिट्टी में नाइट्रोजन की कमी हो जाती है, ठीक है, हालाँकि जो वायु में नाइट्रोजन गैस है वो प्रचुर मात्रा में उपलब्ध होती है, लेकिन जो पौधे होते हैं इसका यूज़ उस तरह से करने में असमर्थ होते हैं। जैसे कि वो कार्बन डाइऑक्साइड का यूज़ कर लेते हैं, उसी तरह से नाइट्रोजन गैस का यूज़ नहीं करते हैं। मैं हम लोगों ने पहले ही पढ़ लिया है कि जो पौधे होते हैं नाइट्रोजन को विलेय रूप में ही अवशोषित कर सकते हैं यानी एब्जॉर्ब कर सकते हैं। तो इसके लिए कुछ जीवाणु होते हैं जो राइजोबियम कहलाते हैं, वो वायुमंडलीय नाइट्रोजन जो होती है उनको विलेय पदार्थों में वो चेंज कर देती है, परिवर्तित कर देती है। लेकिन जो राइजोबियम होती है, जो जीवाणु अपना भोजन खुद नहीं बना सकते, ये चना, मटर, मूंग, सेम या अन्य फलीदार पौधों की जड़ों में ही रहते हैं और उन्हें नाइट्रोजन की आपूर्ति करते हैं। तो ज़्यादातर दालें फलीदार जो पौधे पौधों से ही प्राप्त होती है। इसके बदले जो पौधे राइजोबियम जीवाणु को आवास देते हैं एवं खाद्य प्रदान करते हैं, अतः उनमें सहजीवी संबंध होता है पौधों में और राइजोबियम में, ठीक है। तो इस संबंध का किसानों के लिए विशेष महत्व है। दालों की फसलों के लिए उन्हें मिट्टी में नाइट्रोजनी उर्वरक देने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। यही नहीं, दाल की फसल उगाने के लिए अगली फसल के लिए भी सामान्यतः उर्वरकों खाद की आवश्यकता नहीं रहती। तो इस अध्याय में हमने क्या पढ़ा कि इस जो ज़्यादातर जो पौधे होते हैं वो स्वपोषी होते हैं, खुद अपना भोजन बना सकते हैं। बहुत कम ही ऐसे पौधे होते हैं जो अन्य पोषण प्रणाली अपनाते हैं, दूसरों पर डिपेंड रहते हैं, जैसे कि परजीवी एवं मृतजीवी। तो परजीवी एवं मृतजीवी दूसरे पौधों से पोषण प्राप्त करते हैं। सभी प्राणी अपने भोजन के लिए पौधों तथा अन्य प्राणियों पर निर्भर रहते हैं, इसलिए उन्हें विषमपोषी के रूप में समूहीकृत किया गया है। ठीक है, ओके, आई होप आपको ये चैप्टर समझ में आई है। समझ में आई है तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा, लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बहुत कम सब्सक्राइब कर रहे हैं, मैं देख रही हूँ, तो फ़िलहाल आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ। Thank you.